Hi friends, welcome to yummy and healthy kitchen. Lohri and Makar Sankranti के फेस्टिवल्स आ रहे हैं, तो आज हम अपनी किचन में कुछ तिल गुड़ से लड्डू की रेसिपी बनाते हैं जो बहुत ही इजी है, जो हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छी होती हैं। गुड़ और तिल में आयरन और कैल्शियम की भरपूर मात्रा पाई जाती है। तो आइए आज हम बनाते हैं तिल और गुड़ से लड्डू। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, उसमें हम तिल ऐड करेंगे। तिल मैंने वन बाउल लिया है और वन बाउल ही मैंने जैगरी ली है। इसको हम लो फ्लेम पर पाँच मिनट तक लगातार चलाते हुए भूनेंगे ताकि हमारे तिल अच्छे से रोस्ट हो जाएं। गैस को हमने बिल्कुल लो फ्लेम पर ही रखना है, वरना हमारे तिल जल जाएंगे और इसको लगातार हम चलाते रहेंगे। तिल हमारे रोस्ट हो गए हैं। हमें तिल रोस्ट करने में ओनली फाइव मिनट्स लगी हैं। अब हम इसको एक मिक्सिंग जार में डाल लेंगे और इसको हम बहुत ही हल्का सा ग्राइंड करेंगे। इधर हम एक पैन लेंगे। पैन में हम वन टेबल स्पून देसी घी ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो रखेंगे। घी हमारा जब अच्छे से मेल्ट हो जाए, हम इसमें अपना गुड़ डाल देंगे। गुड़ को हमने बारीक कट कर लिया है। आप चाहें तो इसको क्रश भी कर सकते हैं मिक्सिंग जार में डालकर, या कद्दूकस से भी क्रश कर सकते हैं। उसे ये जल्दी ही मेल्ट हो जाता है। अब हम इसको लो फ्लेम पर गर्म होने देंगे। हमें ओनली इसको मेल्ट ही करना है। तिल हमारे अच्छे से ठंडे हो गए हैं। हमने इनको बस इतना ही ग्राइंड करना था। हम इसको दरदरा ही पीसेंगे, इसका बिल्कुल भी बारीक पाउडर नहीं बनाएंगे। गुड़ हमारा मेल्ट होने लगा है। देखिए इसमें एक अच्छी शाइन आने लगी है। जैसे जैसे हमारा गुड़ मेल्ट होता जाएगा, इसमें शाइन आती चली जाएगी। हम इसमें वन टीस्पून इलायची पाउडर भी ऐड कर रहे हैं, ये ऑप्शनल है। देखिए इसमें बबल्स आने लगे हैं। अब हम एक बॉल में पानी लेंगे और उसमें अपना गुड़ का सिरप ये डाल के देखेंगे। ये देखिए बिल्कुल भी पानी को हिलाने से ये नहीं हिल रहा है, ये सेट हो गया है। इसका मतलब हमारा जो गुड़ है वो पककर बिल्कुल रेडी हो गया है। हमें बस इतना ही गुड़ पकाना था। हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल बंद कर देंगे।
और इसमें मैं कुछ dry fruits डाल रही हूँ। ये ऑप्शनल है, आपको जो dry fruits पसंद हो वो आप डाल दें, वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। ये मैंने three tablespoon dessicated coconut powder add किया है, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब मैं इसमें अपने रोस्ट किए हुए तिल ऐड कर दूंगी और इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। देखिए, इसको हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। ये प्रोसीजर हमने बहुत ही क्विकली करना है, वरना ये ठंडा होने के बाद हम इसके लड्डू बिल्कुल नहीं बना पाएंगे। अब मैंने ये एक मोल्ड लिया है। अगर आपके पास मोल्ड ना हो तो आप डायरेक्ट भी लड्डू बना सकते हैं। इसमें मैंने नीचे dry fruits और हल्का सा नारियल का बुरादा ऐड किया है। इसमें हम जल्दी से अपना ये गुड़ वाला मिक्सचर ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से हाथ से दबा देंगे। मेरे पास ये मोल्ड था तो इसलिए मैंने इसमें बना लिए हैं ताकि इसकी थोड़ी सी शेप चेंज हो जाए। ये मेरे पास एक और मोल्ड रखा हुआ था, मैंने इसमें नीचे बारीक कटा हुआ पिस्ता ऐड किया है। ये देखने में बहुत ही डिलीशियस लगेगा। कुछ ड्राई फ्रूट ऐड करने से हमारा जो स्वीट डिश होती है और भी बेहतरीन लगती है। इसको भी हम ऐसे ही निकालेंगे, हल्का सा प्रेस करते ही ये मोल्ड में से निकल जाता है। तो इसलिए अगर आपके पास कोई मोल्ड वगैरह हो तो उसमें देखिए आप कितना डिलीशियस पेड़े लुक में भी ये आप बना सकते हैं। अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो देखिए इसको ऐसे राउंड राउंड करके आप ऐसे लड्डू भी बना सकते हैं, ये भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो देखिए एक ही रेसिपी में हम कितनी तरह की कितने डिज़ाइन से हम ये डिशेस बना सकते हैं। आपने ऑनलाइन इतना ध्यान रखना है कि ये सारा प्रोसीजर आपने जल्दी जल्दी करना है, चाहे आप किसी की घर में हेल्प ले लें, वरना अगर ये ठंडा हो गया तो उसके बाद आप इसको बिल्कुल नहीं बना पाएंगे। तो देखिए कितनी जल्दी हमारे लड्डू और पेड़े बनकर तैयार हो गए हैं और देखने में बहुत ही डिलीशियस लग रहे हैं। उतने ये खाने में भी बहुत टेस्टी होते हैं और हेल्थ के लिए भी हेल्पफुल होते हैं। अगर आपका मिक्सचर ज़्यादा ठंडा हो जाए तो उसे एक मिनट के लिए गैस पर गर्म कर लें। गुड़ आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं, पर अगर आप 100 ग्राम तिल ले रहे हैं तो उसमें 200 ग्राम गुड़ डलेगा ही। तो देखिए हमारे घर में ही तिल और गुड़ से कितने हेल्दी लड्डू बनकर टेस्टी तैयार हो गए हैं। आप इसमें खोए भी ऐड कर सकते हैं, खोए से भी ये बनाए जाते हैं, पर गुड़ और तिल का अपना अलग ही टेस्ट होता है। तो इसलिए प्लीज़ एक बार इसको ट्राई ज़रूर करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपीज़ पसंद आती हों तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ।